झारखंड का जनादेश, जाहिर है झारखंड के नतीजों से पर्दा उठ चुका है, जनता का आदेश सामने आ चुका है और कांग्रेस और JMM जीत की तरफ है, बल्कि ये भी कह सकते हैं जीत चुके हैं। तो झारखंड में बीजेपी से कहां चूक हो गई, आज इसी जनादेश का, इसी फैसले का हम विश्लेषण करने के लिए मैं श्वेता भट्टाचार्य दिन की सबसे बड़ी बहस के साथ R9 TV पर आप सभी का स्वागत करती हूं। 2014 में जिस झारखंड में AJSU के साथ मिलकर बीजेपी ने अपनी सरकार बनाई, वो अब सत्ता से दूर हो चुकी है। इस पूरे घटनाक्रम में बीजेपी से कहां और क्या चूक हुई? क्या AJSU का साथ छोड़ना बीजेपी के लिए भारी साबित हुआ है या स्थानीय मुद्दों से भटकने की वजह से बीजेपी सत्ता से दूर होती जा रही है? ऐसे तमाम सवाल हैं जिनके जवाबों को अगले एक घंटे की बहस में हम जानने की कोशिश करेंगे। तमाम मेहमान जो है हमारे साथ जुड़ेंगे, लेकिन सबसे पहले हम एक रिपोर्ट दिखाते हैं। इस रिपोर्ट को देखिए और समझने की कोशिश कीजिए कहां किससे क्या चूक हुई। झारखंड के जनादेश ने बीजेपी के चेहरे पर शिकन की लकीरें खींच दी हैं। महाराष्ट्र के बाद अब झारखंड भी बीजेपी के हाथ से फिसल गया है और दूसरी तरफ JMM और कांग्रेस का गठबंधन बहुमत की तरफ है। नतीजों से पर्दा उठने के बाद अब बीजेपी के खेमे में खामोशी है, तो दूसरी तरफ कांग्रेस में मिठाइयां बांटी जा रही हैं, जश्न मनाती तस्वीरें जो हैं सामने आ रही हैं। साथ ही इन नतीजों के साथ कांग्रेस अब बीजेपी पर हमलावर होती भी दिख रही है।
अगर भारतीय जनता पार्टी हारती है तो मैं मानता हूं ये मेरी हार है और हमने पूरी कोशिश की कि राज्य की जनता ने जो जनादेश दी थी उस जनादेश का सम्मान करते हुए विकास पहुंचाने का।
झारखंड की जनता ने जो जनादेश दिया है, जो इस राज्य को स्पष्ट जनादेश दिया है, इसके लिए मैं राज्य के मतदाताओं का मैं बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं।
ये भारतीय राजनीति का तकाजा है, जनता का ही फैसला सबसे बढ़कर होता है। और आज झारखंड के फैसले के बाद साफ है कि बीजेपी झारखंड की सत्ता से दूर रहने वाली है और JMM के साथ कांग्रेस के गठबंधन के जो नतीजे सामने आए उसके बाद सभी जनता के फैसले को मानने की बात कहते नजर आए।
उम्मीद की थी, उस उम्मीद के अनुरूप परिणाम नहीं है। तो अब जनता ने जो जनादेश दिया है तो उसे हम स्वीकार करेंगे और क्या करना है इस पर। इससे अधिक तो और कुछ भी लोकतंत्र में आप नहीं कुछ कह सकते हैं।
बीजेपी के लिए रूठों को ना मना पाना सबसे ज्यादा भारी साबित हुआ। झारखंड के एक तरफा फैसले के बाद अब सवाल ये भी उठ रहा है कि रघुवर दास को सबसे बड़ी टक्कर देने वाले बीजेपी के बागी विधायक सरयू राय ने निर्दलीय के तौर पर रहने का फैसला किया है।
कहीं नहीं जाऊँगा, मैं बिल्कुल निर्दलीय के रूप में रहूँगा। राज्य हित, देश हित और जनहित के आधार पर जो भी निर्णय इनके होंगे इस कसौटी पर मैं उसका विश्लेषण मीमांसा करूँगा और गुण दोष के आधार पर ही समर्थन या विरोध करूँगा।
वैसे तो बीजेपी ने धारा 370 और राम मंदिर के फैसले जैसे मुद्दों को झारखंड में भुनाने की भरपूर कोशिश की, लेकिन जनता का फैसला अब सामने आ चुका है। पूर्ण बहुमत ने JMM और कांग्रेस को सरकार चलाने की जिम्मेदारी दी है, लेकिन नई सरकार अगले पांच साल में अपने कितने वादों को पूरा करती है, ये भी देखने वाली बात होगी। Bureau report, R nine TV. तो झारखंड का जनादेश आ चुका है, आ चुका इसलिए भी कह सकते हैं क्योंकि बस कुछ ही सीट है जिस पे मार्जिन भी अब बहुत बढ़ चुका है, शाम हो चुकी है तो लगभग तस्वीर साफ हो चुकी है। ऐसे में R9 TV के सवाल जो खड़े होते हैं वो हम आपके सामने रखते हैं ग्राफिक्स के जरिए। R9 TV ये सवाल पूछता है, झारखंड में कहां कमजोर हुई बीजेपी की रणनीति? जी हाँ, जिस तरीके से जो टारगेट लेकर बीजेपी चल रही थी आखिर कहां कमजोर हो गई? बीजेपी जनता के मूड को भांपने में क्या नाकाम रही? झारखंड में राष्ट्रीय मुद्दे क्या बेअसर साबित हुए हैं? और ये सिर्फ झारखंड की बात नहीं, महाराष्ट्र इलेक्शन में भी हमने यही देखा था। क्या रघुवर सरकार उम्मीदों पर खरी नहीं उतर पाई? ये सवाल हैं R9 TV के। तो चलिए इनके जवाब भी हम तलाश लेंगे। हमारे साथ तमाम जो गेस्ट हैं स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं, उनसे आपको तारुफ कराती हूँ। रेणु भाटिया बीजेपी की प्रवक्ता हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, मनोज तिवारी कांग्रेस के लीडर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, प्रेम कुमार हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार स्टूडियो में मौजूद हैं, हिमांजलि गौतम पॉलिटिकल एनालिस्ट के तौर पर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, विश्वेंद्र सिंह भी पॉलिटिकल एनालिस्ट के तौर पर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, सुनील कौशिक वरिष्ठ पत्रकार के रूप में स्टूडियो में मौजूद हैं, अनिल मिश्रा वरिष्ठ पत्रकार के रूप में स्टूडियो में मौजूद हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि आज मनोज जी दिन आपका है तो शुरुआत आपसे करती हूं। वजह क्या मानते हैं सर, बड़ी वजह क्या मानते हैं जीत मिलने की?
देखिए, जुमलों और झूठे वायदों की सरकार, जनता जाग गई है, खिसक रहा जनाधार। मैं आपको एक बात बताता हूं। दरअसल क्या है कि रघुवर दास जी भारतीय जनता पार्टी के संदर्भ में एक कहावत है कि जब से सरकार है 19 वर्ष झारखंड को गठन हुए हुआ, और झारखंड के गठन के बाद अगर आप परिस्थितियों का जायजा लीजिए जमीनी स्तर पर, तो ये बात बहुत पहले से तय हो चुकी थी कि जमीनी आधार पर भारतीय जनता पार्टी का कोई भी कार्य क्रियान्वित नहीं हो पाया है। वहाँ जो समस्याएँ हैं, प्रदेश का चुनाव प्रादेशिक समस्याओं को लेकर लड़ा जाता है और प्रदेश की जितनी भी ज्वलंत समस्याएँ थी उन सारे ज्वलंत समस्याओं पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार फेल रही है। मैं उसका एक उदाहरण आपको बताता हूं। सबसे पहले पूरे हिंदुस्तान में झारखंड एक ऐसा राज्य है नौवें स्थान पर जिसमें 32 सिर्फ जो है आदिवासियों की प्रजातियां हैं, और वो जो आदिवासी प्रजाति है, अगर गांव ग्रामीण इलाकों में अगर आप जाएं अगर श्वेता जी, तो अभी भी आपको आश्चर्य होगा कि वहां पर लोग आज भी बंजारा की स्थिति में जीते हैं, अपना जीवन यापन करते हैं।
नहीं तो कहीं ना कहीं हेमंत सोरेन का चेहरा फायदा कर गया ना सर आपको।
नहीं देखिए, वो मामला था, मैं आपको बता रहा हूं, रघुवर दास जी, अब चूंकि आपने एक टॉपिक चेंज कर दिया तो मैं उस पर बताता हूं।
रघुवर दास को छोड़िए सर, वो तो बीजेपी रेणु भाटिया जवाब दे देंगी। आप बताइए हेमंत सोरेन का फायदा मिला आपको? कहीं ना कहीं आदिवासी चेहरे की कमी थी बीजेपी के पास।
नहीं, निश्चित निश्चित रूप से देखिए, निश्चित रूप से मैं इसको स्वीकार करता हूं कि हेमंत सोरेन जी का जो चेहरा है या कांग्रेस ने जो संगठनात्मक तरीके से जो मदद की, कार्य किया चुनाव में, वो सारे चीजों का एक समन्वय होकर के फायदा मिला है इस महागठबंधन को, इसमें कहीं कोई दो, कोई दो राय नहीं।
चलिए ये ये अच्छी बात की सर, मान लेना ना अच्छी बात है, कम से कम कांग्रेस पार्टी ये इस तस्वीर तो साफ करके चलती है कि अपने आप को बड़ी पार्टी नहीं मानते हुए ये कहीं कहीं आप दे रहे हैं कि हेमंत सोरेन का चेहरा आपके लिए बहुत काम आया। रेणु भाटिया, क्या लगता है कहीं ना कहीं आदिवासी चेहरे की कमी, पिछले इलेक्शन को अगर हम देख ले तो मुख्यमंत्री कौन होगा घोषित नहीं किया गया था, इस बार पता था, तो ये कहीं ना कहीं लोगों ने नकार दिया कि आपके पास चेहरे की कमी है। रघुवर दास को पूरी तरह से आप देखिए, उनकी सीट पर ही देख लीजिए, खुद आप ही के बागी विधायक जो बागी मंत्री हैं वो जीत रहे हैं वहां पर और पीछे चल रहे, पीछे क्या लगभग समझ लीजिए खो ही चुके हैं मैम।
देखिए श्वेता, मुझे ऐसे लगता है कि चुनाव, ये जो पॉलिटिक्स है इसमें चुनाव होंगे, चुनाव होंगे तो हार जीत होगी और देखना हमें ये चाहिए कि किस बात की कमी रही, हमें क्या और अधिक करना चाहिए, यही हमें, मुझे लगता है सबसे जागरूक विषय।
कमी बता दीजिए मैम, क्या मानती हैं आप, बड़ी वजह क्या मानती हैं?
मुझे नहीं लगता कि कोई बड़ी वजह इसकी है। जनता ने जो मैंडेट दिया है हमें उसको स्वीकारना चाहिए।
फिंगर टिप पे है मैम, मान लीजिए, कबूल कर लीजिए मैम, रेणु भाटिया जी फिंगर टिप पर हैं।
नहीं नहीं श्वेता, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ठीक बात है। हम जो हमारी अपेक्षाएं थी हम उस पर खरा नहीं उतरे, उतनी सीटें नहीं ले पाए जितना हमने सोचा था, परंतु जनता ने जो मैंडेट दिया हम उस पर भी उसका स्वागत करते हैं। एटलीस्ट हमको सबसे अधिक वोट वोट प्रतिशत जो है हमारा पहले से बड़ा भी है और अधिक भी मिला है, तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है।
ये तो मैम पॉलिटिकल बाइट हो गई कि हम स्वागत करते हैं, बड़ी वजह मानिए तो
फिर अगर आप
AJSU के साथ जो लास्ट मोमेंट तक आपकी तस्वीर साफ नहीं हो पाई, इसका घाटा AJSU ने भी उठाया और आपने भी उठाया, आपको नहीं लगता?
देखिए, तस्वीर साफ होने की बात तो ये है कि लास्ट मोमेंट तक, जब तक चुनाव नहीं हुए थे तब तक AJUS हमारे गठबंधन भी था और मंत्री भी थे उनके हमारे साथ, तो ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन किसी भी किसी भी राज्य में आप देखें, आ, आप नहीं नहीं मूड में खूब हूँ, क्यों?
चलिए आज आप बोलने के मूड में नहीं है, आज बोलने के मूड में नजर नहीं आ रही मैम। नहीं नहीं, मूड में आती ना तो कबूल करती, जैसे कम से कम मनोज जी ने कबूल किया, कबूल किया कि हेमंत सोरेन का चेहरा जो है,
देखिए चुनाव चुनाव नहीं कबूल है, कबूल है, बिल्कुल कबूल है। देखिए कहीं कमी रहती है तभी हार जीत होती है, कमी रहती है तभी हार जीत होती है। अभी मेरे भाई बोल रहे थे कि इनके जो जुमले और ये सारी बातें उन, उन बातों ने हमें हराया। अभी मेरे कांग्रेस के साथी बोल रहे थे, तो मैं केवल उनको इतना, मैं मैं अगर उनको ये बात कहूँ कि इतने इतने वर्ष तक आप हारे या पंद्रह वर्ष तक आप केंद्र में रहे, आप दो बार से आप हार रहे हैं, तो क्या आपके जुमलों ने आपको हराया?
अगर आपके सीएम हार जाते हैं मैम तो ये साफ है कि जनता ने नकार दिया है।
तो इस तरह की बातें और वो
नहीं, हम
केंद्र
शोभा भी नहीं देती,
पंद्रह वर्ष से नहीं हारे
की बात छोड़ दीजिए।
क्योंकि हम सारे कांग्रेस, बीजेपी, सभी पॉलिटिकल पार्टीज के हैं और इस तरह की बात शोभा भी नहीं देती।
हैं। मुझे लग रहा है कि अब देखिए भारतीय जनता पार्टी को दरअसल क्या है, ये आंकड़ों के गेम में फंस जाते हैं।
फिर भी फिर भी मैं इतना कहूंगी कि ठीक है, जो कमी हमारी रही हम उसको दूर करने का प्रयास करेंगे।
अब अब देखिए मोदी जी की तरह आप भी सवाल मत लीजिए मेरे से। मोदी जी कहते हैं पचपन वर्षों का कांग्रेस झारखंड में हिसाब दे, तो वैसे वैसे तरीकों की बात आप मत बोलिए।
कोई पहला चुनाव नहीं है और ये कोई आखिरी चुनाव नहीं होगा झारखंड में।
नहीं देखिए मैम, कई बार ऐसा होता है, रेणु जी, रेणु जी, कई बार अगर चीजों को पहले भांप लिया जाता ना तो तस्वीर शायद अलग हो सकती थी।
और 19 वर्षों का अगर आप डाटा देखें तो इन पिछले पांच वर्षों में जितना काम हुआ है शायद पहले नहीं हुआ है।
प्रेम कुमार जी, क्या लगता है कहीं ये जो गठबंधन, महागठबंधन जिस तरीके से समन्वय देखने को मिला, जिस तरीके से आगे बढ़ा, तालमेल बड़ा अच्छा देखने को मिला JMM, कांग्रेस और आरजेडी के बीच में, उसका फायदा मिलता नजर आया है, जनादेश उसको मिला है, या फिर कांग्रेस और AJSU आजसू के बीच में जो लास्ट तक खींचतान दिखी और कहीं ना कहीं कांग्रेस के पास चेहरा नहीं था आदिवासी, 28 सीटें हैं और उसमें अगर परसेंटेज हम देख लें, आदिवासी बहुल इलाका माना जाता है, वहां आपके पास आदिवासी चेहरा नहीं है, इसका बड़ा नुकसान बीजेपी को उठाना पड़ा।
देखिए, ऐसा नहीं कि बीजेपी के पास बड़ा चेहरा नहीं है, बड़ा चेहरा है। मैं कई तरीके से इस चुनाव को देखता हूँ। एक तो विपक्ष पहली बार इतनी मजबूती के साथ एकजुट हुआ। दूसरा, जो सत्ताधारी दल है वो एकजुट होने के बजाय बिखर गया, दो फैक्टर। और तीसरा, जो अंदरूनी बीजेपी को बीजेपी ने हराया वो वाला फैक्टर। ये तीन महत्वपूर्ण फैक्टर हैं।
सरयू राय की तरफ इशारा तो नहीं है सर?
हाँ बिल्कुल, मैं जल्दी में क्लियर करता हूँ, ज़्यादा समय भी नहीं लूँगा।
जी।
जैसे आजसू से अलग होना, देखिए झारखंड में आदिवासी वोट जितने महत्व रखता है उतना ही महतो वोट भी महत्व रखता है।
जी।
किसी ज़माने में महतो वहाँ सामंत हुआ करते थे और आदिवासियों के बीच में उनका एक आज भी, आज तक उनके बीच में संबंध रहा है।
जी।
तो ये जो महतो वोट है कंसोलिडेट होता था जब बीजेपी और आजसू मिलकर के चुनाव लड़ती थी। इस बार जैसे मुस्लिम वोट कांग्रेस और JMM के मिल के चुनाव लड़ने से एक जगह पड़ा है, बिल्कुल नहीं बिखरा है, उसी तरीके से इससे पहले बीजेपी और आजसू के साथ महतो वोट का हुआ करता था, वो वोट इस बार भ्रम का शिकार हो गया और कई जगह आजसू की टैली भी गिर गई और बीजेपी की भी टैली गिर गई। ये एक बड़ा फैक्टर है जो उसको सत्ता से दूर किया। दूसरा है, <coughs> एक नजरिया मुद्दों को लेकर के भी हम देख सकते हैं। आप देखिए, पहले दो चरण के जो चुनाव हुए थे, राम मंदिर का मुद्दा छाया हुआ था पहले दो चरण में, उसके बाद तीसरे चरण में नागरिकता आया, चौथे पांचवें में तो वही नागरिकता और एनआरसी हो गया।
इस तरीके से पांच चरण को देखें तो पहले दो चरण में आपको कोल्हान आता है जिसमें कि चौदह सीटें हैं और इन चौदह सीटों में स्थिति यह है कि बीजेपी का पूर्णतः सफाया हो गया है, हंड्रेड परसेंट सफाया हो गया है। जो एक सीट जमशेदपुर पश्चिम की लग रही थी जीत रही है, अभी मेरे पास खबर आई कि वहां भी कांग्रेस जीत गई है।
जी।
तो ये जो सफाया हुआ, यानी आपका राम मंदिर का मुद्दा वर्क नहीं किया, राम मंदिर के का जो माहौल जो आप भुना रहे थे वो भी वर्क नहीं किया।
जी।
उसके बाद जब अंतिम चरण में आप आ जाइए, जबकि नागरिकता का मुद्दा इसमें उफान पर था, तो वहां पर आप देखेंगे कि बीजेपी ने भी कुछ परफॉर्म किया, अपनी सीटें लगभग बचा ले गई। इस इधर जो नुकसान हुआ वो उतना नुकसान नहीं हुआ, यानी उस मुद्दे ने जहां पर JMM और कांग्रेस को मजबूत किया अच्छा परफॉर्म करने के लिए, वहीं बीजेपी भी अपने नुकसान को बचा रख सकी, यानी पोलराइजेशन वहां काम किया। तो ये ओवरऑल तस्वीर है। मगर सबसे बड़ी चीज़ है, अगर हार में देखी जाए तो एक जनादेश को अगर हम पढ़ें तो ये जनादेश सत्ताधारी दल को सत्ता से हटने का जनादेश है और JMM और कांग्रेस के गठबंधन को सत्ता संभालने का जनादेश है।
जी।
स्पष्ट है, कोई भी इसमें
विश्वेंद्र जी, आपके हिसाब से ये जनादेश क्या कहता है? क्योंकि स्थानीय मुद्दे की कमी हमने महाराष्ट्र में भी देखा था, स्थानीय मुद्दे नहीं आए थे, हालांकि वहां का जनादेश कुछ और कहता था, सरकार कुछ और बनी है, वो एक अलग मैटर है, लेकिन स्थानीय मुद्दे नहीं उठाना ये भी क्या एक अहम वजह हो जाता है? क्योंकि राष्ट्रीय मुद्दे पर आप कभी स्टेट असेंबली के इलेक्शन के चुनाव नहीं जीत सकते, या अगर प्रभाव हो सकता है तो कुछ सीटों पर उसका प्रभाव देखने को मिल सकता है, लेकिन आप चाहेंगे कि पूरी तौर पर राष्ट्रीय मुद्दे पर आप चुनाव लड़ जाएं, ये शायद नकारा जा रहा है।
श्वेता जी बिल्कुल ठीक कहा आपने। स्थानीय मुद्दे जो नज़रअंदाज करते हैं उनको आगे नहीं रखते। सभी चुनाव का आप इतिहास देख रहे हैं, हरियाणा चाहे उससे पहले महाराष्ट्र था, पंजाब था, स्थानीय मुद्दे बहुत बड़े मुद्दे होते हैं। स्थानीय मुद्दे को नज़रअंदाज नहीं किया जाता। स्थानीय मुद्दे हमें लेने ही चाहिए, सॉरी पार्टी को लेने चाहिए, वो ज़रूरत है, चाहे वो सड़क हो, उनकी पानी हो, दूसरी समस्या किसान की हो, स्थानीय मुद्दे बहुत ज़रूरी है। और ये दूसरा अगर साथ देखें, जो लड़ाई स्थानीय मुद्दे के साथ जुड़ती है कि स्थानीय नेताओं की जो लड़ाई थी राष्ट्रीय स्तर पर देखी नहीं गई, तो वो भी बहुत ज़रूरी है। स्थानीय मुद्दे और स्थानीय नेता, उनको देखना, उनको भापना और उसके हिसाब से फैसला करना, चाहे सरयू राय जी का है, वो स्थानीय थे, राष्ट्रीय स्तर पर नहीं थे, तो उसका प्रभाव वहाँ रहा, जिसकी बड़ी बहुत बड़ा मैसेज पूरे प्रदेश में गया है सरयू राय जी का। अगर आप हल्के में ले, चूंकि ईमानदार छवि एक नेता माने जाते हैं, तो वो भी एक कारण है। स्थानीय मुद्दे बहुत ज़रूरी है, राष्ट्रीय मुद्दे अपना काम करते हैं, राष्ट्रीय चुनाव में ज़्यादा काम करते हैं।
अनिल मिश्रा जी, आपको क्या लगता है, ये जिस तरीके से अगर हम लोकसभा इलेक्शन के बाद देख ले, दूसरे स्टेट को ये बीजेपी ने गवाया है, और अगर एक साल के भीतर देख ले तो पांचवा स्टेट, पहले एक तस्वीर थी कि 21 जगह झंडे जो है वो बीजेपी के फहरते थे, अब 16 स्टेट घटते जा रहे हैं। स्टेट वाइज परफॉर्मेंस देखें तो बीजेपी कहीं ना कहीं घट रहा है जनाधार, वजह इसकी क्या है इसके पीछे?
देखिए, वर्तमान माहौल में अगर आप बात करें, आज भी आप लोकसभा का चुनाव करा लें तो मुझे ऐसा लगता है जो इस वक्त माहौल बना हुआ है शायद 303 से आगे निकल जाएगी भाजपा। लेकिन यही अगर आप किसी स्टेट में चुनाव करा लें तो जो ये रिजल्ट आया है ये हमको आपको देखने को मिलेगा, बड़ा साफ एक तस्वीर दिखती है। हम आपको नहीं, हम आपको बहुत शॉर्ट बता दें तो वो तो पार्टी का अपना पक्ष रखेंगे, लेकिन हम आपको बहुत शॉर्ट बता दें कि भाजपा का जो उत्थान हुआ या भाजपा की आप ये समझे शुरुआत जो हुई है उसके दो प्रमुख मुद्दे हैं, एक राष्ट्रीयता, एक हिंदुत्व।
नहीं, मनोज जी इससे सहमत नहीं होंगे, लेकिन शायद। जी,
और इनके जो एक समर्थक हैं या वोटर हैं वो एक लिमिटेड है, फिक्स है, उनको तोड़ा नहीं जा सकता है। या, या इस चुनाव के परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो बहुत समय रहते, बल्कि समय के पहले झारखंड में विपक्षी दलों ने एक समय रहते अपना एक संगठन बना लिया। आप लोकसभा से लेकर सारे विधानसभा चुनाव को देखें, अभी तक होता क्या रहा था, सारे विपक्ष टुकड़ों टुकड़ों में चुनाव लड़ रही थी, उसका फायदा भाजपा को मिल रहा था और भाजपा के जो एक निश्चित वोट है वो हर चुनाव में देखें लगभग उतने ही रहते हैं, एक दो परसेंट आगे भी, तो वो जीत जा रहे थे।
क्योंकि इस बार भी देखें सर, इस बार भी वोट परसेंटेज में बढ़ोतरी हुई है भाजपा की, वोट परसेंटेज बढ़ा है, सीटों में तब्दील नहीं कर पाए हैं।
नहीं, मैं आपको, मैं उसका कारण उसका भी उसका भी जवाब मैं दे देता हूं, चूंकि वोट परसेंटेज की जो बात कही जा रही है, वोट परसेंटेज भाजपा एक लौती पार्टी थी जो पूरे झारखंड में हर हर उसमें सीट पर चुनाव लड़ी है, इसलिए उसका 34% वोट आ रहा है।
जी जी। जी।
आप 34% को हटा दीजिए तो 66% कहां जाते हैं, 66% अगेंस्ट में जा रहे हैं।
जी,
लेकिन अगर आप देखें यही अगर जेवीएम या झामुमो या कांग्रेस अलग लड़ गई होती तो भाजपा निश्चित रूप से जीत गई होती, लेकिन चूंकि इन तीन चार दलों का जो वहां मेन अपना एक वर्चस्व रखते हैं, उनका एकजुट होना, तो दो दो वोटों का जो मिलन हुआ वो देखिए बहुत कम अंतरों से वो सीटों को निकाल ले गए।
वर्चस्व है।
दूसरा जो सबसे बड़ा महत्वपूर्ण फैक्टर है जो भाजपा को अब समझना चाहिए, ऐसा नहीं समझ नहीं रही थी, समझ के भी ना समझ बनी हुई थी। आप छत्तीसगढ़ ले लें, आप मध्य प्रदेश का आधा एरिया ले लें, और ये तीसरा झारखंड है, जहां जहां आदिवासी बहुल क्षेत्र हैं आप वहां का रिजल्ट देख लें, पिछले चार सालों में पांच सालों में जब जब रिजल्ट आया है तो चूंकि भाजपा आदिवासियों के गढ़ में जो उनकी आवश्यकताएं हैं, जो उनकी संस्कृति है, या जो आप कह लें कि उस वहां पर अपना भी स्पष्ट एक प्रवेश नहीं कर पाई है। आप छत्तीसगढ़ का देखें, रमन सिंह पंद्रह साल के मुख्यमंत्री थे।
और ऐसे में ऐसे नेताओं को नेताओं को नजरअंदाज करना, सरयू राय जैसे नेता को नजरअंदाज कर दिया जाता है, और वहीं रघुवर दास के फेवरेट भ्रष्टाचार का आरोप उनके ऊपर लगा है, उन्हें टिकट दे दिया जाता है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जनता को कहीं ना कहीं लगता है, रघुवर दास खुद उनकी छवि देख लीजिए, अक्खड़ नेता की छवि मानी जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कहा। और आप इससे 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 आकलन करें कि रघुवर दास को कहीं ना कहीं ड्रोन से ड्रॉप किया गया था, और रघुवर दास का जो एरोगेंसी थी वो इनकी अपनी पार्टी में ही नहीं पच रही थी।
जी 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 जी
आप जनता की बात छोड़ें या विपक्षियों की बात छोड़ें, आज जब इस मौके पे आप एक सरयू राय जैसे व्यक्तित्व को, जो कि झारखंड का शायद मैं समझूं तो शिबू सोरेन के बाद दूसरा सबसे बड़ा चेहरा है, उसको अगर इस तरह प्रतिद्वंदी के रूप में आना पड़ा चैलेंज के साथ और उनकी सीट पर जाकर उनको हराता है, तो मैं समझता हूं शायद इससे बड़ी हार नहीं देखने को मिलेगी।
जी।
और इसे भाजपा से या सरकार से तो मुझे यही अपेक्षा है कि वो स्वतः सविनय इसको स्वीकारेंगे और कहीं ना कहीं अपनी हार का मंथन जरूर करेंगे, कहां पर गलतियां हो गई हैं।
जी हिमांजलि, आप कैसे देखती हैं इस जनादेश को? कहाँ कमी बीजेपी की तरफ से रह गई, कहाँ जो महागठबंधन है उसने टाइमली कह सकते हैं समन्वय बिठाते हुए जिस तरीके से तालमेल दिखाया है वो काम कर गया या फिर कुछ और?
श्वेता जी देखिए, बहुत सारे छोटे छोटे इसमें ऐसे मुद्दे थे, ऐसी बहुत सारी वजह थी जो एक साथ मिलके बीजेपी के हार के लिए एक बड़ी वजह बन गई। They snowballed into something bigger. हम देखते हैं कि यहाँ पे अभी जैसे कि आप सभी पहले भी को पैनलिस्ट ने बोला है कि एक जो वहाँ के सीएम कैंडिडेट जो थे रघुवर दास जी, उनका एक बहुत ही एरोगेंट जो बिहेवियर था वो लोगों को अच्छा नहीं लगा। और सरयू सरयू राय जी से जो उन, जिस तरीके से बीजेपी ने उनको ट्रीट किया और जिस तरीके से उन्होंने एक विद्रोह का बिगुल बजा दिया, तो वो उनके लिए बहुत ही घाटे का सौदा साबित हुआ।
राइट
और इसके अलावा आप देखते हैं कि विपक्ष ने एक बहुत ही ज़्यादा एक साथ मिलकर एक बहुत ही स्ट्रांग अपोजिशन वहाँ पे एक एकजुट होकर जो चुनाव लड़ा है, उसका बीजेपी को बहुत ही गहरा खामियाजा भुगतना पड़ा, क्योंकि विपक्ष ने वहाँ के जो लोकल जो वहाँ के जो चीज़ें थी, जो लोकल वहाँ के मुद्दे थे, जैसे जल, जमीन और जंगल, और ये वहाँ के जो एक आदिवासी एरिया है वहाँ पे इतने सारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं, तो उन्होंने इस चीज़ को मुद्दा बनाया और उनके जो आम जो लोगों की जो डेली की जो लाइफ जिस चीज़ से प्रभावित होती है उस बारे में बात की।
जी।
और एक और चीज़ मैं आपको बोलूँगी, रघुवर दास जी की सरकार में पिछले साल नवंबर में झारखंड स्थापना दिवस पे शिक्षकों के ऊपर लाठीचार्ज करवाया गया, जिसमें एक शिक्षक की मौत भी हो गई थी। और अभी इसी साल सितंबर में आंगनवाड़ी की जो सहायिका थी उनके ऊपर लाठीचार्ज करवाया गया, तो देखा कि वहां पे लोगों में बड़ा गुस्सा था उनके अगेंस्ट। और सरयू सरयू राय जी, हाँ,
ये केवल एक दो मुद्दे नहीं हिमांजलि, गोड्डा विवाद को उठा के देख ले, खूंटी के आसपास जिस तरह से गांव के लोगों पर, हजारों लोगों पर राजद्रोह का केस दर्ज कर दिया गया है, भूमि अधिग्रहण कानून को देख ले, जिस तरीके से उसको लेकर विद्रोह खुद आजसू ने किया था, ये भी तमाम मुद्दे हैं कहीं ना कहीं।
उस उसके अलावा श्वेता जी एक और चीज आप देखेंगे कि अभी बीजेपी में जो बाहर की पार्टी से पांच जो नए विधायक आए थे उनको टिकट दे दिया, पार्टी के जो पुरानी लीडरशिप थी उसको दरकिनार करते हुए, तो बीजेपी में अपने अंदर ही मतलब इस चीज को लेके काफी ज्यादा असंतोष था। और सरयू राय जी को पुराने बीजेपी के लीडर्स का काफी सपोर्ट मिला और सरयू राय जी की जो छवि रही है वो एक स्वच्छ और बेदाग लीडर की छवि रही है। उन्होंने पिछले तीन चीफ मिनिस्टर्स को जेल का रास्ता जेल का रास्ता दिखाया।
इमेज कह सकते हैं कि इमेज से बड़ा नुकसान हुआ है, चाहे वो रघुवर दास की छवि हो या आदिवासी चेहरा का ना होना या आदिवासी चेहरों को तवज्जो ना देना।
उन्होंने रघुवर उन्होंने रघुवर दास जी के बारे में भी पार्टी की लीडरशिप को पहले
सुनील कौशिक, क्या लगता है जब भी हम लोकसभा इलेक्शन की बात करते हैं और उस समय जब बात हो रही थी तो नरेंद्र मोदी के सामने कौन, तो विपक्ष का कोई नेता नजर नहीं आता। और हम अभी भी जब डिबेट करते हैं तो हम बात करते हैं तो कहते हैं कि कहीं ना कहीं विपक्ष नजर नहीं आता है लोकसभा की जब बात, पूरे देश की जब हम बात कर रहे होते हैं। लेकिन हम राज्य सरकारों में जब आ जाएं, जब हम स्टेट इलेक्शन में आ जाएं, तो फिर नरेंद्र मोदी वर्सेस नहीं होता है, वहां स्थानीय मुद्दे होते हैं, वहां एक चेहरा होता है। हमने देखा है बीजेपी ने जब जब चेहरे घोषित नहीं किए फायदा बीजेपी को मिला है। हम अगर उठा के 2014 का चुनाव झारखंड का देख लें, घोषित नहीं किया गया था, लेकिन इस बार आप रघुवर दास के चेहरे पर लड़ रहे थे, आपका सीएम कैंडिडेट हार जाता है, इसका ये नुकसान ज्यादा होता है बीजेपी को,
नहीं, बिल्कुल निश्चित तौर से फायदा होता है। आपने दिल्ली में भी देखा होगा जब किरण बेदी का चेहरा सामने आ गया था तो क्या स्थिति रही थी। जिन नेताओं को ये उम्मीद होती है कि मैं मुख्यमंत्री की कतार में हूँ और कहीं ऐसी परिस्थितियाँ हो जाएं कि मैं मुख्यमंत्री बन जाऊँ, उनकी थोड़ी आशा टूट जाती है जब मुख्यमंत्री का चेहरा सामने पेश होता है। और जब जब मुख्यमंत्री का चेहरा बीजेपी ने नहीं दिखाया है, अब आप अभी लेकर के हरियाणा को लेकर के देख लीजिए या महाराष्ट्र को लेकर के देख लीजिए, दोनों के मुख्यमंत्री के चेहरे थे तो क्या स्थिति रही, सीटें कम आई हैं। इनसे पहले आप देखेंगे तो सीटें अधिक आई हैं। या आप दिल्ली को लेकर के देखिए या मध्य प्रदेश को देखिए, राजस्थान को जिनके पास मुख्यमंत्री के चेहरे थे स्थिति क्या रही। जिन राज्यों में मुख्य, उत्तर प्रदेश को देखो मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं था, पूर्ण बहुमत से सरकार आई इनकी। तो ये ये भी समीक्षा करना होगा। दूसरा कि ये बीजेपी को और आत्ममंथन करना होगा कि हर चुनाव आप राष्ट्रीय मुद्दों पर नहीं लड़ सकते हैं। विधानसभा के चुनाव वहाँ की स्थानीय समस्याएं जो हैं, स्थानीय व्यवस्थाएं जो हैं वहाँ पे जो लोगों को चाहिए, आखिर में वो जाएंगे कहाँ लोग, उनको उनके मुद्दे उठाएगा कौन। बार बार हर चुनाव में वो राष्ट्रीय मुद्दे उठते देखेंगे, उनके सड़क के लिए बात कौन करेगा, उनकी दवाइयों के लिए बात कौन करेगा, उनकी शिक्षा बेरोजगारी के लिए बात कौन करेगा। ये भी तो सारी व्यवस्थाएं हैं। आखिर में आप उन मुद्दों को छेड़ करके बार बार राष्ट्रीय मुद्दों की बात करेंगे। आप देखो महाराष्ट्र में और हरियाणा में चुनाव हुए, 370 जैसा फैसला आपने किया, मुझे लगता है बम्पर जीत आपकी होनी चाहिए थी, लेकिन नहीं हुई, क्योंकि वो लोग जानते हैं कि वो राष्ट्रीय मुद्दों की बात एक अलग है। यदि हमारे मुद्दे हैं जहां हम जी रहे हैं, जहां हम जहां हम लोग रह रहे हैं, उनकी आवश्यकताएं हैं, उन चीज़ों की आवश्यकता उनके ऊपर क्या होगा।
जिससे हमारी डेली लाइफ अफेक्टेड होती है, तो आप ऑब्वियस सी बात है।
तो आखिर में बीजेपी अब मंथन करे इस बात का।
जी रेणु भाटिया जी, नहीं लगता है आपको कि ये आत्ममंथन तो पहले ही हो जाना चाहिए था? झारखंड इलेक्शन तो आप ट्राई कर सकते थे मैम, ये उदाहरण साबित होता कि हम स्थानीय मुद्दों पर लड़े। क्या है, क्या एरोगेंसी है, क्या बात है कि केवल नरेंद्र मोदी का चेहरा आगे करके राज्य सरकारों में भी जीत जाना चाहते सारे स्टेट?
देखिए श्वेता, इसमें एरोगेंसी के तो खैर दूर दूर तक बात नहीं है। बाकी रही आप नरेंद्र मोदी जी के चेहरे की, तो वो हमारे राष्ट्र नेता हैं, वो सब विश्व के सबसे बड़े संगठन के मुखिया हैं। तो उसमें आप अगर कहें, और भारत के जैसे देश के प्रधानमंत्री हैं जिस जिन्होंने विश्व में अपना परचम फैलाया है, तो इस बात को हम कहें कि उनके बलबूते पे, उन्हीं के बलबूते पे और उन्हीं के मार्गदर्शन में भारतीय जनता पार्टी मजबूत हुई है। 2014 में अगर हमारा पूर्ण बहुमत कई आया है और अगर हमने कई राज्य जीते हैं तो उन्हीं के नेतृत्व में जीते हैं, वो बात अलग है।
फिर से मैम देखिए, हम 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 लोकसभा इलेक्शन की बात नहीं कर रहे हैं, राज्य सरकारों में कहाँ कहाँ मैम लूज कर रहे हैं?
नहीं नहीं ठीक, मैं, मैं ओवरऑल बात कर रही हूँ 2014 के लोकसभा से लेकर और अभी के इस विधानसभा चुनाव तक।
एक साल के भीतर पांच स्टेट लूज कर दिया आपने, पांच स्टेट लूज किया है।
नहीं नहीं ठीक बात है, हम लोग इस पे पूरा मंथन कर रहे हैं कि क्या वजह रही कि हमने लूज किया।
श्वेता जी, मैं भारतीय जनता पार्टी की जो प्रवक्ता है रेणु जी, उनका जवाब देना चाहता हूँ।
बाकी मेरे भाई अभी बोल रहे थे कि हमने जहाँ जहाँ चेहरे घोषित किए वहाँ वहाँ हमने अभी लूज किया और पहले हरियाणा में या मध्य प्रदेश की अगर आप इसकी महाराष्ट्र की अगर आप बात करें तो दोनों जगह हमने चेहरे घोषित किए थे और उत्तर प्रदेश में इसी नहीं नहीं पहले की बात आप कह रहे हैं
तो वहाँ सीटें कम हुई ना आपकी? हम्म।
एक प्रश्न पूछूँ रेणु जी से इजाज़त
अभी कम हुई तो हमने तो 2014 में भी उनके
नहीं दो हज़ार चौदह में खट्टर का चेहरा नहीं था उस समय।
जी।
नहीं नहीं नहीं।
बिल्कुल था। अरे खट्टर जी के नेतृत्व में हमने चुनाव
श्वेता जी
नहीं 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 नहीं
लड़ा है।
नहीं नहीं लड़ा ऐसी बात कर रहे हैं।
नहीं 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 रेणु जी नहीं। इस
खट्टर जी का
बाद में चेहरा आया है बाद में चेहरा आया
बार इस बार चेहरा था, इसके पहले चेहरा नहीं था, इसके पहले
भाई
और देवेंद्र जी का भी बाद
चेहरा नहीं था।
पूरे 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 चुनाव
में चेहरा आया था।
जैसे रघुवर दास इस बार चेहरा थे, पिछली बार चेहरा नहीं थे।
पूरे चुनाव में वही हमारे साथ रहे उन्हीं
रेणु भाटिया जी नहीं।
नहीं रहे रहना एक अलग है
पूरे
श्वेता जी
मुख्यमंत्री के रूप में बाद में निर्णय
चुनाव में उन्हीं के नेतृत्व में चुनाव
श्वेता जी, मैं रेणु
हुआ।
लड़ा गया।
जी, मनोज तिवारी भी कुछ ऐड ऑन करना चाह रहे हैं।
रेणु जी के जी, मैं एक चीज आपको कहना चाहता हूँ।
जी।
दरअसल आपको यह देखना होगा कि झारखंड का चुनाव जो है भारतीय जनता पार्टी, मेरा मानना है कि पूरी शिद्दत के साथ लड़ी है और इसमें प्रमुख जो है नरेंद्र मोदी जी नौ नौ रैलियां करते हैं देश के प्रधानमंत्री के रूप में, अमित शाह जी की रैली हुई। ऐसा नहीं कि भारतीय जनता पार्टी ने कोई कोर कसर छोड़ा है वहां पर चुनाव लड़ने में। मुद्दा क्या है और क्यों भारतीय जनता पार्टी को वहां की जनता ने नकारा, इस पर विचार करने की जरूरत है। दरअसल वहां सबसे बड़ा मसला था, प्रेम जी हैं वहां पे, वहां के मुद्दों को बहुत अच्छे से समझते हैं। वहां पर जो सबसे बड़ा मुद्दा था वो जमीन अधिग्रहण का मामला को लेकर के था कि आदिवासियों के जमीन का जबरदस्त बंदर बांट किया गया, पहली बात। दूसरी बात है, शिक्षा के संदर्भ में मैं आपको कहना चाहता हूं कि जितने भी प्राइवेटाइजेशन, प्राइवेट कॉलेजेस खोले गए वहां पे, उन सारे प्राइवेट कॉलेजेस की स्थिति ऐसी रही कि उनकी हालत ये है, सरकारी रिपोर्ट है, एनएसएसओ की रिपोर्ट है, वो ये कहता है कि वहां के जो सरकारी स्कूल है उससे भी बदतर स्थिति वहां के प्राइवेट संस्थानों की है। तीसरी बात आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि देश का पहला राज्य झारखंड ऐसा है जहां पर शैक्षणिक संस्थानों को बंद कर दिया गया, यह भी मामला हुआ। चौथी बात मैं आपको कहता हूं, 40% अकेले रिसोर्सेज पूरे हिंदुस्तान में झारखंड के पास है और 40% रिसोर्सेज होने के बावजूद भी उस रिसोर्सेज के जहां से जमीनों पर खनन हुआ, उस जमीनों को लेने के बाद उसका ये, उसकी ये हालत की गई कि उसका उचित मुआवजा किसानों को नहीं मिला, इससे वहां नाराजगी थी। एक बात और भी है जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, मैं आपको ये स्वास्थ्य के संदर्भ में एक बात कहना चाहता हूं। एक डाटा आया है, उस डाटा को जरा देखिए। आज भी वहां संथाल परगना में अकेले एक ऐसा जिला है जहां साढ़े उन्नीस परसेंट लोग माल न्यूट्रिशन के शिकार हैं और हिंदुस्तान में झारखंड एक ऐसा प्रदेश है जहां आज भी बहत्तर प्रतिशत एनीमिया के केस पाए जाते हैं। इसका मतलब ये सरकार स्वास्थ्य के मामले में भी पूरा असफल साबित हुई है।
अकेले अकेले बीजेपी तो इन सब के लिए जिम्मेदार नहीं है ना मनोज जी।
नहीं, मैं उसका कारण बताता हूं श्वेता जी, उसका कारण
कांग्रेस की सरकार भी रही है।
आप अगर बोल रहे हैं तो एक
नहीं, श्वेता जी
मैं एक मिनट,
सवाल का जवाब आप दे दीजिए,
उसका कारण ब...
श्वेता श्वेता मैं इनको अगर
आप
नहीं, श्वेता,
आप दो मिनट दें तो मैं एक
अगर बोल रहे हैं तो एक सवाल का जवाब
श्वेता
जवाब
दे दीजिए।
जी मैं मैं उसका कारण बता रहा हूं।
दूँगी।
राहुल गांधी ने अध्यक्ष का पद छोड़ा, एक मिनट सर, एक मिनट, एक मिनट, आज आपका दिन है, आप बोलिए, लेकिन एक सवाल का जवाब दीजिए।
श्वेता जी, वहां कांग्रेस की सरकार महज बारह महीने रही है, मैं बता रहा हूं। उन्नीस वर्षों में सोलह वर्ष जनता पार्टी की सरकार रही है वहाँ पे।
राहुल गांधी ने अध्यक्ष का पद छोड़ा।
और ये 16 वर्ष,
2014-2019 आपने देख लिया कि पीएम वर्सेस राहुल गांधी में क्या रिजल्ट लेकर आए, और राहुल गांधी के पद छोड़ने के बाद आप राज्यों में अच्छा कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं गठबंधन हो या नहीं, आप राज्यों में अच्छा नहीं, क्यों नहीं, क्यों नहीं रखते सर, क्यों नहीं इत्तेफाक रखते आप, क्यों नहीं इत्तेफाक रखते?
देखिए ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है श्वेता जी, मैं इससे इत्तेफाक नहीं रखता। मैं आपको बता, मैं आपको बता रहा हूं, देखिए, देखिए ये सवाल मैं वही तो कह रहा हूं, नरेंद्र मोदी, रितु भाटिया जी आप सुन लीजिए,
नहीं तो आ, आपने आपने किनके
राहुल
मेरी
नेतृत्व में ये चुनाव
गांधी
बात तो सुन लीजिए।
लड़े ये आप बताएँ।
नकारे जा रहे हैं ना।
मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, सवाल देखिए, नहीं नहीं ऐसा, ऐसा मैं आपको बताता हूं, राहुल, राहुल गांधी जी, राहुल गांधी जी और सोनिया गांधी, चाहे जो भी हमारा कांग्रेस का नेतृत्व है, जब से हम सत्ता में नहीं, देखिए सत्ता में आना जाना ठीक है, मैं उस बात से सहमत हूं कि लोकतंत्र में होता है, लेकिन सबसे पहले जहां चुनावी राज्य या कहीं भी है, देश के और राज्यों के चुनाव जो होते हैं वो प्रादेशिक मसलों पर किए जाते हैं और प्रादेशिक मसलों पर लड़े जाते हैं।
अगर अगर लोकसभा के हम चुनाव को उठा के देख ले तो राहुल गांधी नकारे गए। अब आप ढोल पीटेंगे कि हमारे नेता राहुल गांधी भी गए थे रैली, रैली करने।
वहां आप राम रहीम का मामला लेके आ जाइए, वहां आप एनआरसी का मामला लेके आ जाइए।
आप अकेले लड़ लेते तो जीत जाते सर, आप अकेले लड़ लेते तो जीत जाते, जीत जाते।
अब देखिए ये बहुत सारे, ये बहुत सारे मामले प्रभावित थोड़ा बहुत कर सकते हैं, लेकिन प्रदेश के मामलों
नहीं नहीं नहीं, स्थानीय
इसका इसका मतलब
को गौण करके
मुद्दे, स्थानीय
ये हुआ
चुनाव लड़ना,
मुद्दे ध्यान रखते
श्वेता
उसको भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल
हैं, लेकिन लेकिन
श्वेता इसका मतलब ये हुआ,
असफल रही है।
आप अपना अपना देख लीजिए ना
श्वेता एक मिनट,
भारतीय जनता पार्टी झारखंड के
सर, अपना देखिए ना,
श्वेता एक छोटी सी बात रखूँगी।
लोगों के विश्वास पर खड़ी नहीं उतरी है।
अपना देख लीजिए। आपके चेहरे कौन, आपके चेहरे कौन, आपका
देख,
श्वेता इसका
चेहरा हेमंत
देखिए मैं,
मतलब ये
सोरेन थे,
मैं, मैं श्वेता,
हुआ कि राहुल जी के
आपका चेहरा हेमंत सोरेन थे।
श्वेता जी, श्वेता जी,
नेतृत्व में कांग्रेस
हेमंत सोरेन का फायदा
मैं
ने हमेशा
आपको मिला,
आपको बता रहा हूं, देखिए
बैकफुट रहे किया,
28 सीटें।
पंद्रह, पंद्रह जनवरी 2000 को झारखंड का निर्माण हुआ था और झारखंड के निर्माण के बाद, झारखंड के गठन के बाद 16 वर्षों तक भारतीय जनता पार्टी की वहां सरकार
हमेशा गिरावट आई कांग्रेस में राहुल जी के नेतृत्व में। तभी तो हरियाणा में दो बार इनकी सरकार होने के बावजूद, दस वर्षों तक केंद्र में सरकार होने के बावजूद, दस वर्षों
चलिए आप बोल रहे हैं
रही है,
तक हरियाणा में
ना,
एक वर्ष की सरकार
सरकार होने के
प्रेम, प्रेम जी,
नहीं है।
बावजूद,
और इस
प्रेम जी तो उधर ही से आते हैं ना,
दस वर्षों तक महाराष्ट्र में सरकार
16 वर्षों में
प्रेम जी
होने के बावजूद
झारखंड
बिहार झारखंड की
ये हारे।
का कोई भी ऐसा, मैं हर डाटा से आपको
पृष्ठभूमि को ज्यादा अच्छे से पहचानते हैं ना।
नेतृत्व में।
बता सकता हूं।
चलिए उन्हीं से पूछ लेते हैं। प्रेम जी, क्या लगता है, क्या कांग्रेस को ये जो दो सीटों की बढ़त भी मिली है, ये कहीं ना कहीं जो गठबंधन, महागठबंधन का एक स्वरूप सामने आया और लोगों ने उस पर भरोसा किया। ऐसा नहीं है कि सिर्फ कांग्रेस अगर अपने दम पर लड़ती, जो बात हम पहले कह रहे थे कि अगर विपक्ष अलग अलग लड़ता तो शायद बीजेपी को फिर से फायदा होता, लेकिन ये, ये महागठबंधन का फायदा है, ये कहीं ना कहीं हेमंत सोरेन के चेहरे का फायदा है।
देखिए मे, मेरे, मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से इस नुक्ताचीनी की ज़रूरत ही नहीं है कि जब गठबंधन होता है तो सारे घटक दल एक दूसरे की ज़रूरत और एक दूसरे के फायदे के लिए ही जुटते हैं।
जी।
और ये, ये गठबंधन तो लोकसभा चुनाव में भी हुआ था, इससे मजबूत गठबंधन हुआ था, उसमें जेवीएम भी शामिल था, लेकिन वो गठबंधन बीजेपी का मुकाबला नहीं कर सका लोकसभा चुनाव में। क्यों? क्योंकि बीजेपी भी एक बड़े गठबंधन में थी, लेकिन इस चुनाव में बीजेपी गठबंधन में नहीं थी। ये, ये वो पॉइंट है। गठबंधन में तो कांग्रेस तब भी थी JMM के साथ लोकसभा चुनाव में, इसलिए मैं इसे ज्यादा महत्व नहीं देता। महत्व इस बात का है कि बीजेपी ने अपने गठबंधन को कमजोर किया, अपने साथी को छोड़ा।
और ये मुद्दा भी उठता है यार, रेणु जी सही बोल रहे हैं, ये मुद्दा भी कई बार उठा है कि आप अलायंस का ध्यान नहीं रखते हैं, हठ धर्म तो आपने भी अपना लिया, अगर आजसू कुछ कह रही थी तो मनाने की कवायद हो सकती थी, नुकसान देखिए किसका हुआ।
जी
वहां पे हमने महाराष्ट्र में यही स्थिति देखी कि आप अड़ गए इस बात पर, बड़े भाई छोटे भाई की भूमिका कितने दिनों तक ड्रामा चला मैम, आखिरकार हुआ क्या, आप साइडलाइन कर दिए गए।
श्वेता, दो बातें हैं। एक तो होता है गठबंधन करके सिर्फ अपना राज भोगना। भारतीय जनता पार्टी की ये सोच नहीं है। भारतीय जनता पार्टी ये सोचती है कि जिससे हम गठबंधन कर रहे हैं, क्या वो भी राष्ट्र के हित की बात करता है, क्या वो भी राष्ट्र को आगे बढ़ाने की, मजबूत करने की
अरे तो राज्य को
रितु
बात करता है।
कौन देखेगा मैम?
रितु जी
जहां, जहां पर ऐसे
राज्य को कौन देखेगा?
रितु जी, मुझे
लोकल दल का
राष्ट्र हित की क्या
लग रहा है कि देखिए
अपना स्वार्थ आ जाता
बात कर रहे हैं मैम?
वही फिर वही बात
है, वहां
राज्य को कौन देखेगा?
है।
पर भारतीय जनता
अरे भाई,
सड़क, बिजली, पानी कौन
पार्टी विचार करती है,
झारखंड का चुनाव हुआ है,
देखेगा?
क्योंकि हम लोगों को जो लोगों ने मैंडेट दिया, हम लोगों पर जो लोगों ने विश्वास किया, जनता विश्वास करती है, वो हमारी खुशियों के लिए नहीं करती, वो राष्ट्र की मजबूती के लिए करती है, वो राज्य की मजबूती
परिणाम झारखंड के आए हैं, चर्चा हम झारखंड के ऊपर कर रहे हैं। आपको इस बात की जानकारी, राजभोग का काम तो आपने किया, 16 वर्षों तक आप राज भोगते रहे। आपको यह
विश्वेंद्र जी, क्या अभी भी आपको
के लिए करती है।
श्वेता जी, श्वेता जी, मैं एक, एक,
रेणु रेणु भाटिया की बातों से लग रहा है कि
नहीं, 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 नहीं,
मैं एक लाइन में, एक लाइन में रितु भाटिया
बीजेपी ये आत्ममंथन करने को तैयार है कि
आत्म
जी को जवाब देना चाहता
स्थानीय मुद्दे को भी
आत्मचिंतन
हूं।
फोकस करना चाहिए?
करेंगे,
मैं
आप राज्य
आत्मचिंतन
रितु भाटिया
के
करेंगे और वो अलग बात है।
जी से मेरा एक सवाल है,
राज्य आप राज्य का
आत्मचिंतन करना
श्वेता जी, मैं रितु
चुनाव स्थानीय मुद्दे पर
जरूरी भी है,
भाटिया जी से एक सवाल लेना चाहता
ही लड़ सकते हैं।
लेकिन
हूं।
विश्वेंद्र जी, मनोज,
अगर आप ये कहें कि हम गठबंधन को कमजोर करना चाहते हैं या गठबंधन को कुछ मानते नहीं, ये बात भी गलत है।
देखिए, देखिए श्वेता जी,
हमने हमेशा गठबंधन को तवज्जो दिया, चाहे वो आप जे एंड के की बात करें, चाहे महाराष्ट्र की बात करें।
कैसे कैसे सर, मैम वही तो दिख रहा है, वही दिख रहा है। देखिए, हम नहीं अपनी तरफ से कोट कर रहे हैं। मनोज तिवारी कुछ सवाल पूछना चाह रहे हैं।
आप महाराष्ट्र में देखें कि
मनोज जी,
जी, श्वेता जी, मैं आपके, आपके चैनल के माध्यम से रितु जी से एक सवाल कर रहा हूं।
हमारे को हमारे गठबंधन के साथी ने धोखा दिया अपने स्वार्थ के लिए, हमने कभी उनको कमजोर नहीं किया।
19 वर्षों में 16 वर्ष का इनका आलम ये कह रही है राजभोग। राज तो इन्होंने भोगा है, रघुवर दास ने भोगा है। अब मैं उसका उदाहरण आपको बताता हूं।
हम तो, हम तो पिछले सत्तावन वर्ष भारत के सत्तावन वर्षों के राजभोग की भी बात करते हैं भाई।
झारखंड में कुल 24 जिले हैं। सुनिए रितु जी, आपके लिए भी कामयाब, ये आपके लिए भी फायदेमंद है। आप जरा सुन लीजिए, 24 जिलों में 260 ब्लॉक हैं और बत्तीस हजार छह सौ तीस गांव में आज तक महज 43% इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ है।
आ, आप भी सुनिए ना, आप भी सुनिए मनोज जी, हम तो पूरे देश के राजभोग की बात करते हैं। अगर पहले दिन से अगर ये राजभोग की भोगत ना होती तो शायद भारत की शक्ल ही कुछ और होती और हम तो उसको आगे बढ़ाने का काम करते।
इसका जवाब है आपके पास? मैं आपको और बताता हूं, इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है कि बत्तीस हजार गांवों में महज 8,332 गांव आपके मुख्य सड़कों से जुड़े हुए हैं। इससे बड़ा राजभोग कुछ हो सकता है क्या? आपको जनता ने आईना दिखाया, इस पर आपको विचार करना चाहिए।
मुझे लगता है आपको आंकड़ों की जानकारी नहीं है, मुझे लगता है आंकड़ों की जानकारी नहीं है।
झारखंड आज बहुत पिछड़ा इलाका है, इस बात को आपको समझना चाहिए।
भारतीय जनता पार्टी ने 2014 से लेकर अब तक 19 तक पूरे हिंदुस्तान में जो सड़कों का जाल बिछाया, जो आपका 25 किलोमीटर पर डे का काम होता था उसको सवा सौ किलोमीटर पर डे पर पहुंचाया।
देखिए, जुमलों और आंकड़ों से सरकार नहीं चलती है, इस बात को आपको समझ में नहीं आ रहा है। पचहत्तर परसेंट पर से इकतीस परसेंट पर आप आ चुकी हैं। आप देखिए जरा भारत का नक्शा, भारत के नक्शे में आप कहां खड़ी हैं जरा देखिए।
ये किसने किया? ये किसने किया? ईस्टर्न वेस्टर्न पेरिफेरीज किसने बनाई?
देखिए, नरेंद्र मोदी जी भी अपना चेहरा दिखा चुके हैं झारखंड में, और मैं आपको बता रहा हूं नरेंद्र मोदी जी की ये हार है, अमित शाह की हार है और रघुवर दास की हार है।
क्या बातें आप कर रहे हैं? ऐसे ऐसे गांव में सड़कें पहुंची हैं जहां कभी कांग्रेस गई भी नहीं है। आपके ज्यादा दूर ना जाएं, आपके अध्यक्ष के, पूर्व अध्यक्ष के गांव का सोचिए, जिस इलाके से वो चुनाव लड़ते हैं उसी इलाके का, अमेठी का भी अगर आप नक्शा उठाकर देखेंगे तो कभी वहां पर काम नहीं हुआ, बिल्कुल नहीं।
इस बात को आप स्वीकार कीजिए। नरेंद्र मोदी जी ने कोई कसर नहीं छोड़ा झारखंड के चुनाव में। मैं आपको बताता हूं, कोई ऐसा जुमला नहीं है जो जुमला उन्होंने नहीं फेंका, लेकिन झारखंड की जनता समझदार हो चुकी है और वो समझ चुकी है कि ये जुमलाजी,
आप, आप इतना चिल्लाकर ये बातें रखकर आप जीत नहीं
विश्वेंद्र जी,
जुमलेबाजी से सरकार नहीं
सकते।
विश्वेंद्र
चलती
जनता काम
जी, क्या
और जुमलेबाजी
देखती है, काम
आपको नहीं
से
मानती है और वो हमने
लगता है कि
प्रदेश नहीं चलती।
किया।
आने वाले चुनाव में
आप बुरे तरीके से हार चुकी है, इस
सत्तावन वर्षों के
बीजेपी को इस हार
बात को स्वीकार कीजिए।
काम को पांच वर्षों के साथ आप काउंट नहीं कर सकते हैं।
से सबक लेनी चाहिए कि स्थानीय मुद्दे, जिस तरीके से रेणु भाटिया कह रही हैं बार-बार कि हम देखते हैं कि कौन सी पार्टी राष्ट्रीय मुद्दों पर हमें सपोर्ट करेगी, ये तो वही वाली बात हो गई भाई कि आप राज्य के मुद्दे ना देखो,
राष्ट्र के हित के लिए, मैंने कहा
अरे
राष्ट्र
राष्ट्र के हित के लिए।
आपका राष्ट्र मुद्दा कौन सा
आपने बोला, आपने बोला रेणु जी, मैंने नहीं बोला।
है राष्ट्रीय मुद्दा यही तो है कि आप देश के पारंपरिक व्यवस्था को जीर्ण शीर्ण अवस्था में पहुँचा दी है।
विश्वेंद्र जी, आने वाले राज्य के चुनाव के लिए, चाहे वो बिहार का हो, बंगाल का हो, उत्तर प्रदेश का हो, क्या आत्ममंथन की जरूरत है बीजेपी को?
आपको पता तो है देश में लोग सड़कों पर है। राष्ट्रीय मुद्दा यही तो है आपका।
यहाँ राष्ट्रीय मुद्दे नहीं, स्थानीय मुद्दे काम करेंगे, इसके लिए विश्लेषण करना चाहिए बीजेपी को?
बहुत बेहद ही ज़रूरी है इस समय भारतीय जनता पार्टी को आत्ममंथन करना ज़रूरी है और कई कारण है उसके भी।
इससे कोई इनकार थोड़ी है।
उसमें कारण ये है, सबसे बड़ा जो कारण है आपसी फूट एक छोटा कारण नहीं है भारतीय जनता पार्टी का। उस कारण पे अगर गहराई में जाए तो लगातार एक तरफ राष्ट्रीय स्तर पे तो कुछ मजबूती दिखाई देती है, लेकिन अन्यथा सभी प्रदेशों में बहुत बड़ी फूट दिखाई देती है। तो उसको कंट्रोल करना और डैमेज कंट्रोल करना और जो सत्ता में रहते पाँच साल उसकी जवाबदेही ज़्यादा होती है। एंटी इनकम्बेंसी का जो माहौल होता है उसके हालात के अनुसार भी फैसले करने होते हैं। तो उन सबको देखते हुए और सरयू राय जैसे नेता को आप इस प्रकार से दरकिनार करेंगे जो सिर्फ झारखंड में ही नहीं पूरे भारत में सम्मान्य हो सकता है, ऐसा नेता है जिसने तीन तीन मुख्यमंत्री जेल में पहुंचाए। ये छोटी बात नहीं है, ये छोटी घटना नहीं है। इसके साथ ही अगर आप देखेंगे जो भारतीय जनता पार्टी के जरूरी है संगठन के साथ कि जो नेताओं में आगे बढ़ने की होड़ है, पद पाने की, लेकिन जो कार्य करने की, मेहनत करने की जो होड़ है वो कुछ नेताओं में है, सब में नहीं है।
मैं
मोदी की तरह अगर वो कुछ करे या दूसरी टीम की तरह कुछ बड़ा करे तो वास्तव बड़े रिजल्ट होंगे, अन्यथा ये मानना पड़ेगा भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी
मैं मैं विश्वेंद्र जी की इस बात से सहमत नहीं हूँ कि कार्यकर्ताओं में आगे बढ़ने की होड़ है।
अरे मैम, काम भी तो
आज घमंड में चल रही है,
लगन ज़रूर
इसीलिए करता है ना
घमंड में
है,
इंसान,
लगातार
दो दो सौ विधायक
लगन
चल रही है,
इंसान
ज़रूर है,
आपके धरने पे बैठ जाते हैं,
काम इसीलिए करता है।
कई कारण हैं,
दो दो सौ विधायक भाटिया जी आपके धरने पे बैठ जाते हैं सरकार के खिलाफ।
लगन ज़रूर है, लेकिन होड़ नहीं। लगन है, लगन है, होड़ नहीं कह सकते आप इसको।
नहीं, आप ये बताइए, दो दो सौ विधायक सरकार के खिलाफ धरने पे बैठ जाएँ
आप
हमारी पार्टी तो ऐसी पार्टी है जिसने सबसे अधिक विपक्ष का काम किया,
तो कैसी पार्टी है?
तभी तो टूट रहे
कहाँ काम किया?
विपक्ष की
हैं आपके, तभी
आपके
भूमिका निभाई है।
तो आपके समर्थक जा
आप
विधायक को बोलने नहीं दिया,
रहे हैं।
कहाँ इस बात को बोल रहे हैं?
आप अपने समर्थक को संभालें,
आपके विधायक को खड़ा नहीं होने दिया,
बिल्कुल नहीं।
आपके लिए चेतावनी है, आपके लिए चैलेंज है, आज समय है।
आपके प्रदेश अध्यक्ष ने यह कहा कि आप विधानसभा में नहीं जाएँगे, तो आप ये बताओ क्या दबाने की बात कर रही हैं, हैं?
नहीं, आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि ये
रेणु भाटिया जी, आज
और और
ये देखिए,
आपके पास समय है संभालने
और ये रेणु
इसमें कोई दो
का, संभालने
भाटिया जी सुन लो,
राय नहीं,
का
मैं
जो अपेक्षा
आज आपके पास मौके हैं।
मैं मैं बता रहा हूं, जिस दिन जिस दिन आपके मैं यूपी की घटना बता रहा हूं, मैं यूपी की घटना बता रहा हूं, उसमें देश का समावेश है कि जिस समय 200
हमने की थी उस पर हम नहीं पहुँचे, उस अप टू the mark नहीं रहे हैं, परंतु हमें ये सोचना होगा। लेकिन ये आप नहीं कह सकते कि हम लोग
नहीं, अगर मुद्दे हैं और उसे नजरअंदाज किया जाएगा रेणु भाटिया
विधायकों ने धरना दिया श्वेता, श्वेता जिस समय
नहीं किया जा, हम
जी, तो कहीं ना कहीं अंदर में जो है ना
200 विधायकों ने धरना दिया श्वेता,
देखिए जहाँ पर भी कमी रही उसको
वो ज्वालामुखी बनती रहती है, और जब
बिल्कुल
नजरअंदाज नहीं कर सकते,
जनता को मौका मिलता है ना तो
बिल्कुल
लेकिन ये कहें कि पद प्रतिष्ठा के
इसी तरह से रिजल्ट सामने आता है, ये समझना
नहीं, जिस समय
लिए हम आगे बढ़ना
होगा।
श्वेता जिस समय
चाहते हैं, ये बात
तो मैं
विधायकों ने
नहीं है।
प्रमुख कारण बताऊँ।
धरना दिया, मैं उस समय विधानसभा में था और लोगों ने, ये कार्यकर्ताओं ने कहा कि वो दिन भी दूर नहीं कि सरकार के खिलाफ बीजेपी के कार्यकर्ता भी सड़कों पर उतरेंगे। तो ये ये जो निकल के आ रही है चीज है। दूसरा झारखंड को आप ले लीजिए, 2019 में तीन, सुनिए ना, 2019 में तीन कैबिनेट की मीटिंगें हुई, आप उनकी प्रशंसा करिए ना।
देखिए, ये डेमोक्रेसी में चुनाव में ऐसा होता है।
दूसरी, आपके प्रदेश अध्यक्ष ने झारखंड के ना मुख्यमंत्री को तीन चार कार्यक्रमों में बुलाया, वो नहीं पहुँचे, रणनीति नहीं बन पा रही थी। दूसरा, राष्ट्रीय जो कमेटी बना करके भेजी वहाँ रघुवर जी उनको बात को मानने को तैयार नहीं थे।
तो कई समझाने बुझाने के काम एक साल से चल रहे थे।
भानु प्रताप शाही, भानु प्रताप शाही जिन पे
देखिए, इसके ऊपर
तो जो जो
भ्रष्टाचार का आरोप है मैम, उनको
इसके ऊपर
राष्ट्र, जो मैं वही कह रहा हूं, जो कार्यकर्ताओं के
टिकट दे दिया जाता है और
इसके ऊपर बड़ा
बीच,
सरयू
नेतृत्व
और दूसरी बात
सरयू राय जैसे नेता को दरकिनार किया जाता है।
विचार करेंगे, बिल्कुल इस बात को मंथन करने की आवश्यकता है,
तो सरयू राय अगर कह रहे हैं तो क्या
नहीं,
लेकिन
गलत कह रहे हैं?
सरयू सरयू राय जैसे श्वेता कम से कम दर्जन भर मंत्री ऐसे थे, दर्जन भर मंत्री ऐसे थे जो आईना दिखा रहे थे, ये देखने को तैयार नहीं थे।
कम से कम सरयू राय स्टैंड ले रहे हैं कि मैं निर्दलीय रहूंगा। जी हाँ, भानु प्रताप शाही वो नाम जिस पे भ्रष्टाचार के आरोप लगे उनको टिकट दे दिया जाता है। आप कैसे कहते हो मैम कि भ्रष्टाचार के खिलाफ हम हैं, पार्टी विद डिफरेंस है, कैसे कह
मैं भी इसको
देखिए
सकते हैं फिर?
श्वेता जी यहाँ इसको पूरा करूंगा, बीच में रेणु भाटी जी बोल पड़ी थी।
देखिए कुछ
देखो ये देखो, जहां जहां भारतीय जनता पार्टी ने अपने मुख्यमंत्री कैंडिडेट घोषित किए, दिल्ली, हरियाणा 2014, झारखंड 2014 और उसके अलावा महाराष्ट्र, जहां जहां घोषित किए वहां नुकसान हुआ। 14 में नहीं किया, माफी चाहूंगा, 14 में हरियाणा, महाराष्ट्र नहीं किया, झारखंड नहीं किया तो जीत हुई है।
हाँ, चौदह में नहीं प, नहीं पता था।
तो इससे स्पष्ट है कि आपसी फूट और जो कार्य करने की शैली है वो बदलनी पड़ेगी, वो स्पष्ट है ये बात, और वो चाहे किसी भी स्टेट के हो वो सामने आएंगे।
लोकल मुद्दे कितने हावी हुए? अनिल मिश्रा, आपको क्या लगता है अगर हम गोड्डा विवाद को ले ले कि जिस तरह से अडानी ग्रुप और प्लांट लगाने की बात हुई, उसे लेकर भी बड़ा आंदोलन हुआ था, आदिवासियों ने बड़ा उस वक्त भी आक्रोश दिखाया था, ये कुछ मुद्दे हैं। या पत्थलगढ़ आंदोलन की बात कर लें जिसमें राजद्रोह का केस भी दर्ज हुआ, ये मुद्दे कितने हावी हुए इस बार?
यही मुद्दे प्रमुख थे इसको, और बहुत सरल शब्दों में अगर समझना हो तो आप समझ लें कि <clears throat> झारखंड की जो मूल समस्या उस पर देखिए कोई राजनीतिक पार्टियां बात नहीं कर रही। बड़े दुख के साथ, बड़े दुख के साथ बताना पड़ रहा है, आज भी झारखंड में आधी से ज्यादा आबादी दो वक्त का खाना नहीं पाती है और वो कुपोषण का शिकार है।
जल जंगल जमीन।
ये बिल्कुल हकीकत आप बता रहा हूं, मैंने खुद, लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, लेकिन इसका असर कहां पड़ा?
तो मनोज तिवारी सही कह रहे हैं, कहीं सही कह रहे हैं जी।
इसके बावजूद 16 साल भाजपा सर, की सरकार वहां रही, बार बार जनता ने मौका दिया, लेकिन भाजपा सरकार के साथ गलतियां क्या हुई कि जो रोटी कपड़ा और मकान एक मूलभूत जरूरत है, और आज की डेट में एक सभ्य समाज बनाने के लिए साथ में शिक्षा और स्वास्थ्य जो मूलभूत जरूरत होती है ये जोड़ा जाता है।
जी।
वो शिक्षा और स्वास्थ्य तो जोड़ नहीं पाई, जो रोटी कपड़ा और मकान था उसको भी नहीं कर पाई। एक समस्या उभरी पूरे देश में, खासकर झारखंड में और छत्तीसगढ़ में, उसको नक्सलवाद कहते हैं। नक्सलवाद इन्हीं समस्याओं के तहत उभरता है, लेकिन जब समस्या उभरी तो समस्या को दबाने के लिए बड़ा कारगर इस सरकार ने कदम उठाया, चाहे केंद्र कह लें या राज्य कह लें, उसका पूरे देश ने स्वागत किया। लेकिन नक्सल समस्या जिस कारण से उभर रही थी, जिसमें रोटी कपड़ा और मकान है, उन समस्याओं पर सरकार ने किसी भी प्रकार से ध्यान नहीं दिया। इवन कि जो थोड़ा बहुत, मैं आपको बड़ा खुल के बोलता हूं कि पिछली सरकारों के द्वारा, एक उदाहरण बताता हूं, जैसे मनरेगा, मनरेगा के द्वारा पैसा गरीब तबके तक पहुंचता था, वो कहीं ना कहीं दाल रोटी का उसका एक टाइम का इंतजाम होता था, उस पर भी सरकार ने कैंची चलाई। और उसके बाद जब जमीन अधिग्रहण वहां जो नियम लागू किया गया और वहां की जो एक रोजगार की समस्या, वो चाहे अनपढ़ गंवार लोग हों जिनको दिन भर की दिहाड़ी करनी होती है, या जो थोड़े बहुत पढ़ा लिखा समाज वहां खड़ा हुआ, वो युवा वर्ग आज सड़कों पे था, उस पर इस सरकार के द्वारा, मोदी जी के द्वारा, हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, सम्मानित हैं, गृह मंत्री हैं, सम्मानित हैं, वहाँ जाकर अगर ये कहते हैं कि चार महीने के अंदर भव्य आसमान से ऊंचा राम मंदिर बना देंगे, 370 हटा दिया तालियां बजाइए, तीन तलाक हटा दिया तालियां बजाइए, और वर्तमान में जब ये ना, नागरिक संहिता को लेकर आया गया तो जनता का जो एक उम्मीद था, जनता का जो एक भरोसा था, वो कहीं ना कहीं छल हुआ। और जनता जो भूखी पेट बैठी है, कहा जाता है ना कि भूखे पेट भजन न हो गोपाला, भूखे पेट आदमी भगवान को नहीं जप पाता है, तो वो तो सरकार और नेता और पार्टी की तो बात अलग होती है। तो वहां समस्या रोटी, कपड़ा और मकान की है, जिसको पूरी तरह से नजरअंदाज किया। और सबसे बड़ी बात, अगर आप ध्यान दें, वो मधु कोड़ा का नाम याद हो या झारखंड का इतिहास रहा है, भ्रष्टाचार के नाम से जाना जाता रहा है और भ्रष्टाचार के नाम पर ही भाजपा ने पूरे केंद्र में सरकार बना ली।
जी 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 जी।
और इस सरकार में अगर आप देखें तो सबसे बड़ा रघुवर दास के ऊपर आरोप लगा है तो भ्रष्टाचार का लगा है। एक नहीं कई उदाहरण है जिनको खुल के अभी बताना हो तो बहुत समय लगेगा, और जिस पर केंद्र सरकार ने भी चुप्पी साधी और वहां की सरकार ने भी चुप्पी साधी।
कई लोग तो हेलीकॉप्टर मुख्यमंत्री भी कहते हैं कि उन्हें ड्रॉप कर दिया गया।
तो जनता का जो एक मोह था या विश्वास था वो पूरी तरह से भंग हुआ, जिसका कारण था कि शिबू सोरेन झारखंड के सबसे लोकप्रिय नेताओं में है, जमीनी नेता है, एक एक आदमी से सीधे मिलते हैं और आज के नहीं पुराने नेता हैं। उनके द्वारा तैयार की गई जमीन पर आज हेमंत सोरेन ने बड़े मैच्योरिटी के साथ विपक्षी दलों के साथ गठबंधन करके जिस तरह से जनता के साथ सामने हाथ जोड़ा, तो कहीं ना कहीं जनता इन पर इस बार विश्वास की है। अब ये भविष्य बताएगा कि वो कितना खरे उतरते हैं।
अगर मैनिफेस्टो की बात कर ले तो क्या लगता है कि मैनिफेस्टो में जो जिक्र JMM के मैनिफेस्टो को अगर देख ले, हालांकि बहुत कम ही होता है कि ऐसे पढ़े लिखे लोग हैं जो मैनिफेस्टो देखकर वोट करने जाते हैं, ज्यादातर तो जो चुनावी सभाएं होती हैं, जो वहां की समस्या होती है, इस पर लोग वोट करने के लिए जाते हैं। लेकिन मैनिफेस्टो भी JMM का देख ले तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल ने अपना मैनिफेस्टो बनाया था, कांग्रेस की भी कुछ घोषणाएं वैसी ही रही हैं और JMM की घोषणाएं भी कुछ वैसे ही रही हैं, जिसमें बेरोजगारी को टारगेट किया गया है, गरीबी को टारगेट किया गया है, जमीन अधिग्रहण की बात कर ले तो उसको भी टारगेट किया गया है। तो ये भी मुद्दे एक दिखता है कि आगे अगर सरकार बनने जा रही है तो पांच साल में इन चीजों पर काम होगा। ये भी कहीं ना कहीं काम किया है उन लोगों के लिए जो ऐसे वोट परसेंटेज थे, जो पढ़े लिखे हैं, उस वर्ग से आते हैं, जो देखते हैं कि हमारी सरकार हमारे लिए क्या करेगी, हमारी चुनी सरकार।
नहीं, ये भी मुद्दे नहीं, यही मुद्दे काम किए हैं। मैं बहुत खुले रूप में कह रहा हूं, जनता का जो एक विश्वास टूटा था, जो एक निराशा के, हताशा के भाव में जनता बैठी हुई थी, भविष्य उसको कुछ दिख नहीं रहा था, चाहे हेमंत सोरेन की वो हो, चाहे कांग्रेस हो या उसमें राजद का भी शामिल होना, उन्होंने जनता की नब्ज को टटोला और टटोल कर जो जनता की भावना, जो अभी तक बीजेपी करती आ रही थी, बहुत ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रीय स्तर पर बीजेपी हमेशा यही करती है। और जो मैंने शुरू में कहा कि आज भी आप चुनाव करा लो, अगर इस वक्त पे तो तीन सौ तीन डक जाएगी भाजपा, क्योंकि जो जनता की भावनाएं होती हैं, राष्ट्र के लेवल पे दूसरी भावना होती है, लेकिन जब विधानसभा स्तर पे या लोकल स्तर पे आता है तो वो भावना बदल जाती है। इन्हीं भावनाओं को इन विपक्षी गठबंधन ने पकड़ा और दूसरी तरफ बीजेपी सत्ता के एक जिसको कहते हैं ना माया जाल में इस कदर एरोगेंट हो गई कि अपने संगठनों को आप आँसू आँसू कह रही हैं, लेकिन आँसू का मतलब समझिए, आँसू पूरे झारखंड के पिछड़े वर्ग का एक पूरा नेतृत्व करता था।
सुन रही है रेणु भाटिया? जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ
पिछड़े वर्ग का वोटों का मतलब समझिए, आप एक तरफ आदिवासी को पटा नहीं पाए, आदिवासी आपके फेवर में है नहीं, एससी एसटी आपके फेवर में है नहीं, ओबीसी आपसे नाराज होकर अलग बैठ गया, तो बचता कौन है झारखंड में?
जी हाँ।
आप उसके बावजूद इनको तेईस परसेंट वोट मिला है, तो ये वही शहरी नगरीय क्षेत्रों का वोट है। आदिवासी इलाका में एक भी सीट जीतना इनके लिए इसलिए मुश्किल हो गया कि इन्होंने धारा तीन सौ सत्तर, राम मंदिर, तीन तलाक, ये जो राष्ट्रवाद जगाया जिसके दम पर मोदी जी इस प्रखर शिखर पर बैठे हुए हैं कहीं ना कहीं, लेकिन ये भी ज्यादा दिन नहीं चाहिए।
जहाँ
लेकिन उससे बड़ी मेच्योरिटी जब आज हेमंत सोरेन आए हैं, एक उम्मीद जगी है। जीत के बाद पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस जब हेमंत सोरेन ने किया, बड़ी मेच्योरिटी किया है और उन्होंने कहा जीत का एक खुशी जरूर है, लेकिन हमारे लिए एक बहुत बड़ा संकल्प का दिन है, हमें बहुत कुछ करना पड़ेगा, इसके लिए हम कदम आगे बढ़ाएँगे।
जी हाँ तो ये
तो ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव मैसेज जाता है।
मनोज तिवारी ज़िम्मेदारी तो बहुत बड़ी है और क्योंकि अब आप बार बार आरोप लगा रहे हैं कि 16 साल सरकार ने क्या किया, सबसे ज़्यादा तो ये क्या है। चलिए इसके पहले हेमंत सोरेन कुछ कह रहे हैं, सुनवाते हैं सुनवाते हैं, आते हैं मनोज जी आपके पास। हेमंत सोरेन क्या कुछ कह रहे हैं, सुनवाते
दिल्ली में भी है इनका, राज्य में भी इनका। हमने तो कहा था कि पहले दूसरे चरण में एक इंजन सीज हो गया, अब चौथे पांचवें चरण में दूसरा इंजन भी सीज कर जाएगा, और हुआ भी अंतर्गत हुआ वही। क्योंकि जिस आक्रोश के साथ, जिस भावनाओं के साथ इस राज्य के लोग जुड़े हुए हैं, और इस मौजूदा पांच साल में जिस तरीके से रघुवर जी ने अपना सत्ता का दुरुपयोग किया है, उसका कसक लोगों में था, नौजवानों में था, किसानों में था, महिलाओं में था, व्यापारियों में था, पूरे झारखंडियों में था। आज लोगों ने, आज मुझे लगता है कि इस चुनाव का इंतजार लोग बहुत बेसब्री से कर रहे थे, और जो इनका आक्रोश था उस आक्रोश को मैंने बहुत करीब से महसूस किया और उसके अनुरूप हमने एक बदलाव का एक यात्रा निकाला, लोगों तक संदेश पहुंचाए, लोगों से जानने का कोशिश किया कि क्या चाहते हैं कि इस राज्य में बदलाव होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, इस राज्य में हमें मौका मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। और आज लोगों ने मतों के ये से अपना जो ये था, आवाज थी, वो दिखा दी।
एनआरसी सीएबी का भी कोई इम्पैक्ट रहा आपको जीत में अहम भूमिका निभाया है एनआरसी सीएबी ने, क्योंकि कहीं ना वोटों का ध्रुवीकरण कहा जाता है कि हो गया।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। हम लोग, ये क्षेत्रीय चुनाव था, क्षेत्रीय मुद्दे को लेकर के हम लोगों ने पूरी तरीके से अपनी सकारात्मक चीजों को लेकर लोगों के बीच में जाने का हम लोग, हमने काम किया, अपनी एक विजन भी लोगों के समक्ष रखा और लोग जुड़ते गए इससे और आज परिस्थिति आपके सामने है।
आप लागू करेंगे एनआरसी? क्योंकि आपके बगल के मुख्यमंत्री मना कर दिए हैं, ममता बनर्जी मना कर दी है, तो आप क्या लागू करेंगे? क्योंकि पूरे देश में अमित शाह ने कहा कि लागू होगी। और आपके बगल में देखा जाए तो झारखंड है, झारखंड के बगल में बंगाल है, बॉर्डर एरिया है, तो ऐसे में आपके लिए भी चुनौती है।
देखिए, पहली बात एनआरसी और जो नए नए अभी जो इन लोगों ने कैब वगैरह का बात की है की बात कही है, ये सिर्फ अखबारों से, व्हाट्सएप से, मीडिया के माध्यम से हमारे तक आई है जानकारी। दस्तावेज हमने नहीं देखा है, दस्तावेज देखेंगे और राज्य के हितों को देखकर ही चीजें निर्णय लिया जाएगा कि ये क्या है इसके अंदर।
तो हेमंत सोरेन को सुन रहे थे। सुनील कौशिक, बहुत ही बैलेंस्ड रिएक्शन जिस तरीके से हेमंत सोरेन ने कहा, एनआरसी को लेकर भी पूछा गया, सीएए को लेकर पूछा गया, बोले भाई व्हाट्सएप और सोशल मीडिया के माध्यम से जानकारी आई है, अभी दस्तावेज नहीं आए हैं, पढ़ेंगे फिर बताएँगे। मतलब बहुत ही सधी हुई प्रतिक्रिया थी।
नहीं, बिल्कुल, अब जो मुख्यमंत्री की कुर्सी संभालने जा रहा है तो वो निश्चित तौर से सदी प्रतिक्रिया उनको देनी चाहिए, क्योंकि एक बड़ी जिम्मेदारी के साथ यदि वो जाएँगे, शपथ लेंगे और एक उस राज्य को उम्मीद है, तो निश्चित तौर से एक मुख्यमंत्री को जो भाषा बोलनी चाहिए वो निश्चित तौर से उन्होंने वो बोली है। क्योंकि भाववेश में आकर के बातें कहना, हमने देखा है देश कितने दिन से जल रहा है, न किसी को जानकारी है न कुछ है, केवल राजनीतिक रोटियाँ सेकी जा रही हैं। तो निश्चित तौर से उन्होंने, मैं कहूँगा कि बहुत बड़ी बात कही है कि जो चीज़ें आई हैं वो हम पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद देखेंगे कि, कि आखिर में क्या बातें हैं, उनका विरोध होना है या पक्ष लेना है। बिल्कुल सही कहा है और निश्चित तौर से उनको बड़ी जिम्मेदारी दी गई है जिस पर उनको खरा उतरना है।
महागठबंधन के लिए क्या राह आसान होगी लग रहा है, क्योंकि बार बार तो कांग्रेस आरोप ही लगा रही है और वाकई में वास्तु स्थिति हम लोग देख ले तो किस तरह की है झारखंड की। ऐसे में कांग्रेस ने भी अपने मैनिफेस्टो में कुछ चीजों का जिक्र किया है, JMM ने भी किया है और फिर आरजेडी भी साथ में है, तो ऐसे में थोड़ी सी तो डगर मुश्किल होगी सर।
नहीं, बिल्कुल निश्चित तौर से कह सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा होगी, क्योंकि कांग्रेस के पास बहुत ज़्यादा सीटें नहीं है, बारह चौदह के आसपास है। यदि ये तीस प्लस कर लेते हैं, तीस के आसपास सीटें आ जाती हैं, तो बहुत ज़्यादा प्रेशर इनके पास नहीं रहेगा, क्योंकि छोटे-छोटे दल भी है वहाँ, निर्दलीय भी लोग निकल के आएंगे। जिसकी सत्ता होती है, सरकार जिसकी बनती है, उसकी तरफ ज़रूर झुकते हैं लोग। तो मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा दिक्कत नई सरकार को होने वाली होगी।
मनोज जी, दायित्व बड़ा है, जिम्मेदारी बड़ी है और इस बार तो पांच साल में करके दिखाना है वो सब की।
जी देखिए श्वेता जी, बिल्कुल सही बात है। जो हम लोगों का कार्यक्रम तय किया गया है जल, जमीन और जंगल के आधार पर, निश्चित रूप से झारखंड में जो मौलिक समस्या, उन समस्याओं को मद्देनजर रखते हुए हम लोगों ने कार्यक्रम तय किए हैं और उस कार्यक्रम को किसी भी तरीके से जमीन पर क्रियान्वित करना हमारा पहला लक्ष्य है। बिजली का मामला है, पहले इलेक्ट्रिफिकेशन का मामला था, एक मामला हम लोगों ने और भी दिया है कि 100 यूनिट बिजली जो है हम लोग मुफ्त देंगे। किसानों के संदर्भ में बहुत सारे काम करने हैं और सबसे बड़ा जो मामला है वो जमीन अधिग्रहण के मामले को लेकर के है कि जो आदिवासियों की जमीन है और उन जो जिस जमीन पर खनन का काम शुरू हुआ है, करना है, या जो जमीन उद्योगपतियों को दी गई है उसका उचित मुआवजा वहां के जमीन मालिकों को मिल सके, इसका एक मसला है। और जल का जहां तक सवाल है, मैं आपको एक चीज बताता हूं, हर तीन व्यक्ति तीसरा व्यक्ति झारखंड में जो है वो फ्लोराइड की मात्रा जल में बहुत ज्यादा है और उसकी वजह से बहुत हर तीसरा व्यक्ति जो है अपंग होता है, उसको हड्डी की बीमारी होती है। ये सारी समस्याएं, उन समस्याओं से निजात पाना है।
तो क्या कोई एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत वहां पे भी काम होगा जिस तरीके से महाराष्ट्र में बना है?
तो जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, कांग्रेस, JMM और आरजेडी जो हम लोगों का एक तीनों दल का एक प्रारूप है और हम लोगों का दूरगामी लक्ष्य है और हम लोग उस लक्ष्य के साथ काम कर रहे हैं और हम ये चाहते हैं कि पांच वर्षों के बाद जब हम पुनः चुनाव में जाएं तो हमें वोट नहीं मांगना पड़े, हम अपने कार्यों के आधार पर झारखंड की जनता जो है पुनः हमें उस आशीर्वाद को दे। हम इसी योजना के साथ चल रहे हैं।
चलिए, अगर बेहतर काम करेंगे तो जनता तो दिखाई देती है कि चुनाव में क्या करना है। हिमांजलि, आपको क्या लगता है कि कितनी आसान ये महागठबंधन की राह होने वाली है? क्योंकि हाँ, तस्वीर तो साफ हो चुकी है कि JMM के पास ज्यादा सीटें हैं और ऐसे में कांग्रेस नहीं लगता है कि खींचतान करेगी, तो एक कहीं ना कहीं minimum programme, common minimum programme के तहत काम होगा। लेकिन बीजेपी को इस चुनाव से क्या वो सीख ले लेनी चाहिए कि आगे आने वाले स्टेट इलेक्शन में वो रिपीटिशन ना हो?
बीजेपी को तो पहले ये सीख लेनी चाहिए, सबसे बड़ी जो सीख है इसमें कि आप ज़मीनी मुद्दों को नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। आप जो वहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं, जो वहाँ के नागरिक हैं, उनकी जो डे टू डे लाइफ में जिन चीज़ों से फ़र्क पड़ता है, तो सबसे पहले उनके लिए वही चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। जैसे पहले भी कहा गया कि उनको राम मंदिर या ट्रिपल तलाक का उनको इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा जब तक उनके लिए रोजगार ज़्यादा अहम मुद्दा है, उनके लिए शिक्षा ज़्यादा अहम मुद्दा है। अभी मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहती हूँ कि यहाँ पे क्या हुआ था, जो असंतोष की जो भावना वहाँ पे लोगों में जो पनपी थी, उसका ही ये रिजल्ट है। वहाँ पे जो हाई स्कूल के जो शिक्षकों की भर्ती के लिए बाहर के स्टेट से लोगों को लाके भर्ती किया गया था, अपने ही स्टेट के लोगों को नजरअंदाज किया गया था।
तो कहीं कहीं ना कहीं JMM ने आरक्षण की जो बात कही कि 75% आरक्षण वहां के लोगों को, झारखंड के लोगों को दिया जाएगा, ये वर्क कर गया?
इसके अलावा जो स्टेट की जो लोक सेवा जो परीक्षा थी, मैम पाँच साल से वहाँ पे लोक सेवा आयोग की जो परीक्षा थी वो भी नहीं हुई है। तो वहाँ पे जो पढ़ा लिखा जो वहाँ का यूथ है उसके अंदर भी इतना ज़्यादा असंतोष है वहाँ पे। तो उसी सब चीज़ों का मैंने कहा ना कि एक एक वजह नहीं थी, बहुत सारी वजह इकट्ठा होकर उनके अगेंस्ट चली गई। That snowballed into something so big. और अभी जो आपने कहा कि अभी जो नई सरकार बन रही है इसके लिए भी राहें आसान नहीं होंगी, क्योंकि लोगों की जो इनसे जो भी उम्मीदें, बहुत ज़्यादा उम्मीदें।
बहुत ज्यादा ही उम्मीद होगी,
और दूसरा, अगर आप एक गठबंधन सरकार बनाते हैं तो सरकार बनने तक तो सब बहुत ही अच्छे से उनमें आपस में तालमेल अच्छा रहता है, लेकिन लेकिन जैसे ही उनकी सरकार बनती है वैसे आपस में मतभेद शुरू हो जाते हैं, सीट मतलब कौन किसको क्या पोर्टफोलियो मिलेगा या कैसे काम करेगा, तो बस उसका फर्क ना पड़े।
लेकिन धरातल पर भी दिखना चाहिए। जी चलिए चलिए, लेकिन यहाँ तो कम लगता है क्योंकि JMM साफ तौर पर बड़ी पार्टी के रूप में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी शायद आ जाए।
सिंगल लार्जेस्ट पार्टी।
अ, Anil ji, dos and don'ts जानना चाहूंगी बीजेपी के लिए और कांग्रेस के लिए, फटाफट बता दीजिए सर, ज्यादा वक्त नहीं है।
नहीं देखिए, बीजेपी के लिए एक झटका है और झटके से ज़्यादा चूंकि जिस ढंग से अगर आप ध्यान दें तो जहां ये इकहत्तर परसेंट आज से दो साल पहले पूरे भारत पर अगर ये कब्जा जमाए हुए थे, जो नक्शा देखते थे तो छिटक कर 35 परसेंट पर आ गए, तो इनके लिए बहुत बड़ा झटका है, निश्चित है इनको इस पर विचार करना पड़ेगा।
जो नक्शा हम देखते थे, आप पैंतीस परसेंट पे आ चुके। जी जी
वहीं दूसरी तरफ जहां कांग्रेस लोकसभा चुनाव के बाद बिल्कुल मृत प्राय अवस्था जिसे कहते हैं ना, डेड पोजीशन पर चली गई थी, इवन की बड़े बड़े नेता मान लिए थे कि आगे कोई उम्मीद नहीं दिख रही है, तो उस ढंग से महाराष्ट्र में सरकार बनना, हरियाणा में अच्छी पोजीशन पे आना और उसके बाद झारखंड में भी कहीं ना कहीं सरकार में शामिल होना, तो जो एक इनके झंडे का एक एरिया बढ़ रहा है।
जी जी जी
और अगर आप देखें, खासकर देखिए बीजेपी का जो बोलबाला था वो नॉर्थ इंडिया में था, उत्तर भारत जिसे कहते हैं, साउथ इंडिया में अभी भी इनका नहीं था, पूरा का पूरा केसरिया रंग से जिस ढंग से रंग दिया गया था, आज आप देखें तो अब उंगली रखनी पड़ रही है। और उसमें जो तीन या चार मेन स्टेट हैं, अगर आप ध्यान दें, उत्तर मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, इन सब में कांग्रेस का परचम लहरा दिया गया है।
बड़े राज्यों की बात कर ले तो कर्नाटक, जी हाँ, तीन ही रह गए और बीजेपी के पास तीन बड़े राज्य।
तो उस ढंग से अगर आप देखें तो बीजेपी कहीं ना कहीं अब स्टेट लेवल पर जनता की भावनाओं पर खरी नहीं उतर रही है। उसका सीधा सा उदाहरण दे दूं, गुजरात का चुनाव अगर आप याद कर लें, जहां ये इतनी बहुमत से जीतने की उम्मीद कर रहे थे, वहां 99 के फेर में जाकर अटक गए थे।
चलिए,
और बहुत एक लाइन में बोल दूं, गुजरात में भी जो आदिवासी,
मतलब अगर अगर आज आत्ममंथन नहीं किया गया तो आगे और भी नुकसान उठाने पड़ सकते हैं।
श्वेता जी ध्यान दीजिएगा, गुजरात में भी इनकी सीट सिर्फ इसलिए कम हुई थी, गुजरात में भी आदिवासी बहुल क्षेत्र हैं और उन क्षेत्रों में ये पूरी की पूरी सीट हार गए थे।
स्थानीय मुद्दे, स्थानीय मुद्दे का अगर आप नेग्लेक्ट करते हैं तो आपको ये, ये जी जी Sunil Kaushik, dos and don'ts for BJP और कांग्रेस, शॉर्ट में सर।
तो स्थानीय मुद्दे पर आदिवासियों पे, गरीबों पे ध्यान न देना इनके लिए नुकसानदेह है।
नहीं नहीं, दोनों पार्टियों को सोचना होगा जिस जिम्मेदारी के साथ ये आए हैं वो जिम्मेदारी निभा पाते हैं कि नहीं निभा पाते हैं। ये अब समीक्षा समीक्षा करने का समय होगा, सरकार बनने दीजिए। और ये बीजेपी की भी समीक्षा का समय है कि हर चुनाव में फिर दोबारा कह रहा हूं कि राष्ट्रीय मुद्दों पर नहीं लड़े जा सकते हैं, स्थानीय मुद्दों पर सोचना पड़ेगा इनको, स्थानीय लीडर इनको बनाने पड़ेंगे। हर बार का चेहरा मोदी नहीं हो सकता है।
चलिए, तो क्योंकि पॉजिटिव नोट के साथ मैं अपनी चर्चा को खत्म करती हूं और क्योंकि आज कांग्रेस का दिन रहा तो मनोज जी आपको फिर से बधाई, और रेणु भाटिया जी आप खुद कह रही थी कि आत्ममंथन करने की जरूरत है, तो ये कुछ पॉइंट्स डूज एंड डोंट्स जानबूझकर मैंने बोले क्योंकि देखिए यही आवाज है जो पहुंचेगी। अगर आप पार्टी कार्यालय में ये आवाज पहुंचाएंगी तो शायद आपकी पार्टी को ही फायदा हो। तो एक पॉजिटिव नोट के साथ कि बीजेपी, अगर बीजेपी हारी है तो आज बीजेपी को आत्ममंथन करने की जरूरत है कि स्टेट वाइज क्यों आप कम होते जा रहे हैं, आपका जनाधार क्यों घट रहा है। तो स्थानीय मुद्दे ही चलेंगे राज्य की जब भी चुनाव हो, आप कहीं ना कहीं स्थानीय मुद्दों को नजरअंदाज कीजिएगा तो आपको भी लोग जो है नजरअंदाज कर देंगे। और वहीं महागठबंधन की एक तस्वीर जो नजर आई है झारखंड में, एक बैलेंस्ड, एक तालमेल जो देखने को मिला है, कोई खींचतान नहीं। तो जनता को लग गया था कि शायद इस महागठबंधन को हम वोट करें तो हमारे विकास का काम होगा, तो जनता जनादेश देती है, उनको कहीं ना कहीं आपको नजरअंदाज नहीं करना होगा।
एक लाइन अगर श्वेता जी इजाज़त दे तो बोलूँ।
इसी पॉजिटिव नोट के साथ मैं अपने चर्चा को यहां समाप्त करूंगी। सभी पैनलिस्ट हमारे साथ जुड़े, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। फिलहाल मेरे साथ इस चर्चा में बस इतना ही, दीजिए इजाजत, आप देखते रहिए R9 टीवी। नमस्कार।